यह question क्या बोल रहा है, the following program consists of three concurrent processes and three binary semaphore, the semaphore are initialized as S0 equal to 0, S1 equal to 1 and S2 equal to 0, यह process 0 का code दिया हुआ है, process 1 का और process 2 का, ठीक है, फिर आप से पूछ किया रहा है, how many times, ठीक है, will process P0 print 0, ठीक है, आपको बताना है, process P0 print 0 को कितने maximum number of times print करेगा, ठीक है, चलिए, यहाँ पर दीखते है सबसे पहले क्या दिया हुआ है, यहाँ पर, S0, S1 और S2, semaphore की value दी हुई है, ठीक है, यह दी हुई है, 0, यह 1 और यह 0, दीक है, अगर माले जा, process P0, first अगर print करना चाहेगा, तो कर सकता है, क्या print, चलिए, चेक करते हैं, ठीक है, P0 यहाँ पर आया, यहाँ पर आया, यह S0 less than equal to 0, it is a trap condition, यह trap condition है, और यहाँ पर लिखा हुआ, S equal to S minus minus लिखा हुआ है, ठीक है, it is a weight operation, और signal में क्या होता है, signal of, यहाँ पर S0, यह क्या होता है, S0 plus plus, यह आपको पता है हैं अबर, तो यहाँ पर क्या होगा, अगर यह particular process P0 अंदर जाना चाहेगा, तो जा सकता है क्या है, चलिए, चेक करते हैं, सेमाफूर की value क्या दी हुई है, सेमाफूर S0 की value 0 दी हुई है, इसका मतलब, यहाँ पर अंदर आएगा, यह value 0, 0 equal to 0, yes, तो यह process P0 trap में first जाएगा, इसका मतलब, process P0 चाहा के भी, इसको print नहीं कर सकता, ठीक है, यहाँ पर, अब क्या होग चलिए, हमने context switching किया, process P1 यहाँ पर आ गया, अब देखें, यहाँ पर, process P1, देखें, यहाँ पर हम लोग चाहे हैं, तो, यहाँ पर context switching करा ले, यहाँ पर यहाँ पर कर ले हम लोग, देखो, अगर माल जो process P2 भी first, अगर चाहेगा, कि यहाँ पर execute होना तो हो सकता है, क्या फिर सेम condition है, यहाँ पर, S2 के value देखो, यहाँ पर, P2 अंदर आएगा, yes, अंदर आया, S2 के value किया है, 0, तो इसका मतलब यह चाह के भी अंदर नहीं आ सकता, क्योंकि सेम, यहाँ पर हो जाएगा S2, यहाँ पर हो जाएगा S2, यहाँ पर 0, 0 equal to 0, मतलब trap में फास जाएगा इसका मतलब P2 चाह के भी अंदर नहीं आ सकता, तो क्योंकि सेमें एक ही option है, क्या हुआ, क्या option है कि process P1 पहले execute करें, ठीक है यहाँ पर, तो यहाँ पर देखे, तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, process P1 को execute करते हैं, चली करिए यहाँ पर, तो सब यहाँ पर क्या हुए, value decrement हो गई, मतलब इसके value 0, हम कहां पहुँच गए, यहाँ पहुच गए, process P1 यहाँ पहुच गया, इसने फिर क्या किया, release, S0, release मतलब होता है, signal, चाहिए पिसको release बोलिए, चाहिए signal बोलिए, ठीक है, सेम चीज़ है, ठीक है, तो इसने क्या कर दि क्या, release of S0 कर दिया, मतलब signal of S0, S0 मतलब क्या होता है, increment होता है, तो S0 के value क्या हो गई, क्या थी पहले 0, increment होके क्या हो गई, 1 हो गई, ठीक है, यहाँ पर, अब देखो ध्यान से, S0 के value क्या हो गई, 1, इसका मतलब देखो ध्यान से, हम इसको execute कर सकते हैं, yes, इसका मतलब प प्रोसेस P0 आप प्रिंट कर सकता है यहां पर अब देखो यहां पर इसमें number of cases देखो इसमें case number first case number first देखते हैं ठीक है suppose मा लेजिए यह बाहर जाता है यह बाहर जा सकता है यह बाहर चले चेक करते हैं यह यहां पर आ गया process P1 यहां पर आ गया इसने execute किया release of S0 मतलब signal of S0 किया यहां आ गया weight of S2 अब देखो समझे गया आपर weight of S2 यहां पर देखे weight के value क्या है यहां पर 0 तो इसका मतलब क्या हुआ जब यह process P1 यहां पर आगा तो फिर से trap यह बाहर नहीं आ सकता क्योंकि S2 के value हो गए 0 0 equal to 0 मतलब trap यह फास जाएगा मत process P0 execute हो रहा है ठीक है अब यहां पर देखे process P0 यहां पर है weight of S0 चेक करिए S0 के value कितनी है 1 decrement करेगा value यह हो जाएगा 0 यह अंदर क्या करेगा print कर देगा print क्या कर दिया print क्या कर दिया 0 ठीक है अब देखे next यहां पर print करने के बाद क्या हुआ यहां पर release of S2 किया तो release मतलब signal of S2 M ad products value क्यों क्यों गहितनी ही मतलबlay iлер क्यों च्छी से value क्योंकि 1 अब यहां पर देखे यह बाहर आगया मतलब P0 बाहर आंगया डिक यहां पर देखे है अब यहां पर देखो यहां पर वेटा वेस्टो लिखा हुआ है और यहां पर वेटा वेस्टो लिखा हुआ है ठीक है सपोस्स मा लेजे आपने प्रोसेस पीवन को पहले execute किया देखो अभी यहाँ पर जो process P1 यहाँ पर है यहाँ पर context switching हो गया था context switching करके हमने P0 को complete execute किया था अब समझेगा कि अगर माल लेजे P0 के थूँ फिर आपने context switching किया P1 को यहाँ पर ठीके अगर P1 execute होगा तो जाएगी यह बाहर आएगा अब बाहर आएगा तो देखो धहां से P0 फिर से execute कर सकता है क्या यहाँ पर देखो एस जीरो के वैलू जीरो है इसका प्तलब पी ज्रो चाहां के भी execute नहीं कर सकता ठीक है फिर हम यहाँ पर आते हैं P2 execute कर सकता है क्या check करते है तो S2 के कितनी है S2 के value 0 ये भी एक्जगूट नहीं कर सकता फिर से हम लोग P1 के पास में आते हैं P1 क्या दो है weight of S1 S1 के value कितनी है 0 इसका मतलब है कि अगर हमने क्या किया इसके बाद में इसको एक्जगूट किया यहां से तो केवल one time print 0 हो रहा है केवल one time print हो ठीक है वर हमने क्या किया देखे अभी हमने क्या क्या यहां पर देखो signal मतलब release of S2 जब अपने किया था तो फिर से हम आते हैं तो हमने क्या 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 यहां पर यहां पर ठीक है यहां पर 1 था क्या हुआ जैसे प्रेंट किया 0, फिर a release of S2, तो यहां पर क्या होगा, यह value 0 से 1 हो गए थी, अब हमने क्या किया, next case देखते हैं, अब हमने यहां पर case number 1, case number 2 देख लेते हैं, ठीके, अभी हमने P0 के बाद में पहले P1 को execute किया था, P1 यहां पर था, अभी भी यही पर है, अब हमने यहां पर आया तो क्या हुआ, अब यह अंदर आया, अंदर आया तो weight of S2, अब देखा, S2 के value कितनी है, 1 है, यह value 0 किया, अंदर आ गया, अंदर आया तो क्या हुआ, release of S0, तो इस ने क्या किया, process P2 नहीं क्या किया, मतलब release of S2, मतलब signal of S2, मतलब S0, signal of S0, तो मतलब क्या हुआ, इस इस P2 को बाहर लेके जाएं, तो देखो weight of S1 और S1 के value 0 है, हम चाहा के भी P2 को बाहर नहीं कर सकते हैं, ठीक है, छले फिर से context switching करते हैं, फिर से context switching किया, कहाँ पर किया, यहाँ पर, ठीक है, इसको यहाँ पर प्रेम्ट कर दिया, context switching होगा, process P0, फिर से 4 है, ठीक है, यह तो complete ह के बाहर आचुका है, yes, फिर से अंदर आया, weight of S0, check कर यह S0 के value कितनी है, अभी S0 के value 1 हो गई, तो 1 से क्या होगा, 0, आप अंदर आ जाएंगे, और print क्या होगा, print होगा, 0, print 0 होगा, मतलब फिर से क्या होगा, आपने second time print कर दिया, 0, ठीक है, फिर देखो, फिर क्या देखो, यह तो बाहर आने सकता, यह बाहर आ सकता है क्या, yes, देखो, P1 बाहर आ गया, yes, P1 को बाहर रे लेजे, तो P1 अगर बाहर आएगा, यह value क्या कर देगा, 0 कर देगा, और यह P1 बाहर आ गया, यह P1 यहां से यहां पर आ ठीक है, यहां पर, यह बाहर आ गया, ठीक है अब देखो ध्यान से, S0 के value भी 0 है, S1 के value भी 0 है, और S2 के value भी 0 है, इसका मतलब अब चाहा के भी यहाँ पर यह process बाहर नहीं आ सकता, मतलब इस instruction के बाहर यह क्या हो गया, यहाँ पर क्या हो गया, hold हो गया यहाँ पर, ठीके, और देखो यह तो ठीक है, यह फिर से execute नहीं क सकता है, यहाँ पर, ठीके, तो यहाँ पर देखे, केवल यहाँ पर क्या हो रहा है, 2 time क्या print हो रहा, 0, 0, इसका मतलब answer क्या हो जाएगा, exactly twice, यह maximum बोड रहा है, maximum times किते बार print होगा, exactly twice, तो B is the right answer.